गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल देखो हिंदी न्यूज में। दोस्तों, अभी-अभी बहुत ही बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। sahara india ka paisa अब मिलना शुरू हो गया है। हम आज के इस वीडियो में बताएंगे कि sahara india का पैसे को कैसे चेक करना है और अपने फॉर्म का स्टेटस कैसे चेक करना है या फिर कैसे अपने पैसे को निकलवाना है। यदि आपका 45 दिन से अधिक समय हो गया है और अभी तक आपका पैसा नहीं आया है तो आज के वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि आपको क्या-क्या करना होगा जिसके बाद आपका पैसा आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आप सभी लोगों को sahara india से रिलेटेड नई नई अपडेट सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। sahara india खबर के अनुसार 112 निवेशकों का पैसा पहले स्टेज में जारी कर दिया है। यदि आपका भी पैसा अभी तक नहीं आया है, 45 दिन से अधिक इसलिए लग रहा है कि अभी लगभग लाखों करोड़ों लोगों ने sahara india का पैसा रिफंड करने के लिए फॉर्म को अप्लाई किए थे। इसके चलते sahara india की ओर से सभी का फॉर्म को वेरिफिकेशन करने में थोड़ा कठिनाइयाँ हो रही है और उसके चलते ही अधिक समय लग रहा है। लेकिन आप लोगों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगले कुछ दिनों में ही आप लोगों के पैसे खाते में आना शुरू हो जाएगा। मैं आप लोगों को बता दूं, टेस्ट करने के लिए सहारा ने 112 निवेशकों के बैंक अकाउंट में 10,000 तक का राशि ट्रांसफ़र किया है। तो दोस्तों, अब आप लोगों का पैसा कब से मिलना शुरू होगा उसके बारे में हम आप लोगों को वीडियो में आगे बता रखा है, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। दोस्तों, सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक मैं आप लोगों को बता दूं, सभी साधन निवेशक अपने फॉर्म का स्टेटस आवेदन कर चुके हैं। ये चेक कर रहे हैं कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या फिर आपका पेमेंट अंडर प्रोसेस में है। तो अगर आप लोग भी आवेदन कर चुके हैं, आप यहां जानने का प्रयास करते हैं कि Sahara Refund की स्थिति अभी क्या है, कैसे जांच करें, कहां जाकर करना होगा और आपका sahara india स्टेटस की क्या स्थिति है, तो इसके लिए आपको सरकार द्वारा लॉन्च किए गए पोर्टल पर जाना होगा और वहां से अपने आधार कार्ड का लिस्ट 4 डिजिट का अंक भरकर अपना रजिस्ट्रेशन आवेदन का स्टेटस चेक करना होगा। अगर चेक करते हैं यदि आपका अंडर प्रोसेस में है तो आप लोगों को कुछ दिन के लिए वेट करना होगा। जैसे ही कंफर्म हो जाएगा तो आपका पेमेंट सीधे आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो दोस्तों, ज़रूरी बात यह है कि आप लोग sahara india portal में जाकर ये ज़रूर चेक कर लें कि कहीं आपका स्टेटस रिजेक्ट तो नहीं ना हो गया है। अगर रिजेक्ट हो गया होगा तो आपका पैसा नहीं आएगा। तो आप लोग अपना स्टेटस एक बार ज़रूर चेक कर लें। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, आप लोग वहां से भी जाकर अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।